हलो फ्रेंड कैसे हो आप सब आज फ्रेंड सम्भाद करने वाले हैं गाए और भैन्स का दूध किसके लिए क्या दूध है सेहत मन और पोश्टी हर एक दिन एक ग्लास पूर्द पिने से शरीर को ताकत मिलती है यह आप जानते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि गाय का दूद्ध फायदे मन है या भैस का? यह जानकर दूद्ध पिएंगे तो फायदा और भी अधिक होगा. पर इससे पहले friends अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीज़िए. Friends, कुछ लोग दूद्ध पिए बिना घर से नहीं निकलते. तो कुछ ऐसे भी होते हैं जो दूद्ध को देखते ही नाग भोश सिकरने लगते हैं. किसी को गाय का दूद्ध अच्छा लगता है तो किसी को भैस का दूद्ध पिना पसंद होता है. दूद्ध पिना फाइदे मन तो हैं लेकिन ये शरीर को तब और लाग पहुँचाता है जब आप इनमें मौलजूद पोश्टिक तत्वर को जानकर इसका सेवन करें. फ्रेंट्स हर उम्र के लोगों को दूद्ध जरूर पिना चाहिए. दूद्ध पीने से ताकत मिलती है और हड्डिया मचबूत होती है. यदि गाय और भैस के दूद्ध की पोश्टिक ताके लिहां से तुलना की जाए तो भैस के दूद्ध में कैलशियम की मात्रा अधिक होती है. ऐसे में उन लोगों को भैस के दूद्ध का सेवन अवश्य करना चाहिए जिनकी हट्डियां और टाथ कमजोर है. फ्रेंस वजन बढ़ाना चाहते हैं तो भैस का दूद्ध पी है इसमें मिनरल्स जैसे मैगनेशियम, पॉटेशियम और फॉस्पोरस की अधिक होता है. गाय के दूद्ध में भी कई तरह के मिनरल्स, विटामिन्स और प्रोटीन होते हैं जहां तक की वसा की बात करें तो ग बच्चों का वजन अधिक हैं उन्हें गाय का दूद्ध पिलाना बहतर है, छोटे बच्चों को गाय का दूद्ध पिलाना चाहिए क्योंकि यह हल्का होता है और जल्दी पच जाता है, जो लोग शाय कुछ से मजबूत होना चाहते हैं उन्हें भैस का दूद्ध पीना चा सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो की अपडेट जान दे रहे हैं मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई